बॉर्णीं स्टुडेंट्स कैसे हो आप सब आपको कल लेसन स्टाट किया अच्छे से समझ आया वाटर रिसोर्स तो कल हमने वाटर रिसोर्स का पार्ट वन किया था चलिए आज हम स्टाट करते हों पार्ट तू यहां हमने छोड़ा था उससे आगे तो ज़रा ध्यान से कि वाटर रिसोर्स इस पार टू कंजर्मेशन एंड मैनेच्मेंट ऑफ वाटर रिसोर्स इस इस में दो चीज़े हमने कवर करनी है बॉदन टेक्नीक्स ही श्रड़ी करनी है जिसमें एक है मुल्टि परपस प्रोजेक्ट और दूसरा है रेइंड वाटर हार्वेस्टी यह तो तरीके हैं जिन से हम water को conserve करते हैं और प्रोपरी मैनेच करते हैं तो बर्टी पॉपस प्रोजेक्ट में ये आपको reverse नज़र आ रही है इंडिया की यह रिवर्स पर ही हर तरह के मलती परफस प्रोजेक्ट पने हुए हैं गंगा यमना गोदावरी पृष्णा कावेरी यहां से सत्लोच है उपर से इंडस आ रहे हैं यहां से नर्मदा और तपी रिवर्स हैं दूसरी चीज हम पढ़ेंगे रेन वाटर हार्वेस्टिंग जिसम यह घर घर की रूफ रूफ टाप पे कैसे पानी को बचा के यह डायग्राम है रेन वाटर हार्वेस्टिंग की आप इसका प्रोजेक्ट भी बना चुके हो और आगे भी आप इस लेसन से रिलेटेड प्रोजेक्ट बनाओगे तो दियर स्टूडेंस चलिए हम इस लेसन को स हम माजन टेक्नीक्स ऑफ वाटर कंजर्वेशन में मल्ती पॉपस प्रोजेक्ट की बात स्टार्ट करते हैं तो दियर स्टूडेंस पुराने समय से ही डैम्स, रिजर्वायर्स, लेक्स, एम्बैक्मेंस और कनाल्स तो बंते ही आ रहे हैं पुराने समय से ही अंग्रीजों के रिक्रियेशन यानि कि बहुत सारे फंक्शन्स जो हैं वो डैम्स प्ले करते हैं जैसे डैम्स बनाए भी किसलिए जाते हैं फॉर एक्जमपल सतलुच ब्यास रिवर पे जो डैम बना है भाकडा नंगल प्रोजेक्ट वो बनाया गया हाईडरल पावर प्रोजेक्ट के लिए यूज किया गया बात आती है कि वाई वी नीड टू कंजर्व वाटर सबसे ज्रूरी बात कि हमें वाटर को कंजर्व क्यों करना है तो इसलिए विकर्स इट कीप्स अवरसेल्फ हल्दी पानी के जरिये ही हम हल्दी रहते हैं है ना तो वाटर इस तम बेसिक फुल एको सिस्टम वाटर पे ही डिपेंडेंडेंट है इट इंशूर्स फूड स्क्योर्टी पूरा खाना इतनी पापूलेशन को सर्व करना यह भी किसका काम है यह भी वाटर से ही मुम्किन है और मोरोवर प्रमोट एकनॉमिक ग्रोथ आपको पता है जितनी भी करने का काम यह सब किसे होता है यह वाटर के जरीए ही होता है तो एग्री कल्चर के साथ साथ एक मतलब एकोनामिक ग्रोथ सब पर डिपेंडेंट है एग्री कल्चर पर भी डिपेंड है और इंडस्ट्री पर भी डिपेंडेंट है और इंडस्ट्री पर इपेंडेंडेंट तो ये चार चीजे हम ध्यान में रखते हैं, तो automatically conservation की बात और management की बात आ ही जाती है. Moreover, बात करें multipurpose projects की, जब हम methods की बात करते हैं, conservation के दो methods हमने पढ़ने हैं, तो पहला method है multipurpose projects. A multipurpose project, वैसे होता क्या है, is a large scale integrated hydraulic system designed to serve several purposes simultaneously, एक साथ बहुत सारे purpose, जो है multipurpose project solve करता है, मतलब है तो डैम ही है, लेकिन ऐसे डैम्स जो बहुत सारे functions एक साथ perform करते हैं, multipurpose projects are used for irrigation, flood control, hydroelectric power generation, navigation, fisheries and tourism, इसलिए जो डैम्स हैं कभी जो हमारे पहले प्रधानमंत्री थे, पंडिजवाहलाल नहरू, उन्होंने जब डैम्स construction की बात की थी, तो डैम्स को उन्होंने temples of modern India कहा था, क्यूं कहा था, क्यूंकि वो बगवान की तरह ही है, हमारी economy को boost करने वाले थे, इसलि functions प्रफार्म करने में, क्यूंकि वो electricity भी हमें generate करके दे रहे हैं, वो जो एक दम से ऐसे sorrow of India कभी कहा जाता था, जिन नदियों को, हर साल, जैसे दामोदर रिवर है, जैसे गंगा है, घागरा है, गंदक कोसी, बार आ जाती थी, तो flood control का का काम करते हैं, water supply देते हैं, moreover, जो वहाँ पे reservoir बने होते हैं, उन reservoirs में fisheries भी की जाती है, fishing breeding भी की जाती है, आपके सामने ये डैम का नक्षा है, फोटो नजर आ रही है डैम की, आप देख सकते हो, multi-purpose river projects, क्या-क्या functions प्ले कर रहे हैं, एक तरफ, एक कैनाल निकाली गई है, stream, जो की खेतों को पानी देती है, scenery, beautiful scenic spot बन जाता है, ये picnic spot, बोटिंग के काम में आता है, multi-purpose project में बोटिंग भी की जाती है, इसके इलावा, flood को तो control करता ही है, तो generation of hydro electricity की यहाँ बात है, तो ये main source of power है, they provide us need, pollution-free and cheap energy, है न, which is the backbone of industry and agriculture, इसमें से किसी तरह का कोई pollution नहीं होता, जो energy यहाँ से generate की जाती है, flood control की बात करें, तो these projects control the floods, because of their huge water storing capacity, क्योंकि पीछे reservoir में ही पानी को store किया जाता है, जिसकी वज़ा से floods का खत्रा टल जाता है, these projects have converted many rivers of sorrows into rivers of burn, sorrow means science, दुख, मतलब जब बाहर आती थी, कोसी, जैसी rivers में, दामोदर rivers में, तो लाकों का नुकसान होता था, जानमाल का नुकसान होता था, जो कि आप बांद बनने की वज़ा से, multi-purpose project बनने की वज़ा से, ना केवल electricity supply हो रही आसपास के areas को, बलकि उसके साथ-साथ, irrigation के लिए भी काम में लाए जा रहा है, flood भी control हो चुका है, है ना, तो these are the, some of the benefits, dams control flood, और इस तरह से areas भी save होते हैं, इसके इलावा, जो यह dams बनाया जाते हैं, उसके पीछे जो lakes होती हैं, वो बहुत अच्छी fisheries के ground होते हैं, इस प्रोवाइट आइडियल कंडिशन फार ब्रीडिंग आफ फिश, chosen varieties of fish are allowed to grow, मतलब special varieties की fish यहां पर grow की जाती है, moreover, सबसे important बात, यह multi-purpose projects जो है, यह are, these are the tourist attractions, these projects are well cared and are scientifically developed, इनको properly developed किया गया है, picnic मनाने जाते हैं, लोग जहां पर, so these become the centers of tourist attractions and also offer recreational avenues to the adjoining villages and towns, जहां जहां पर यह multi-purpose projects है, उन areas के आसपास के जो इलाके हैं, वहां से इवन दूर दूर से भी लोग इनको देखने के लिए जाते हैं, जैसे हम slal project picnic मनाने जाते हैं, थीन डैम है, उसको देखने जाते हैं, बाख्रा डैम तक भी लोग picnic एक तरह से excursion करते हैं, यह एक geographical tour की तरह भी लिया जाता है, और यहां पर देखा जाता है, यह तो थी इसके कुछ जो advantages हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक चीज और भी आ जाती है, कि जब यह dams बने हैं, तो इनके कुछ adverse effects भी है, यानि कि इनके कुछ drawbacks भी है, fertility पर effect करते हैं, यह सबसे ज़रूरी, poor sediment flow and excessive sedimentation has resulted to the loss of fertility of soil, क्या होता है, कि जो मिटी है, जब पानी बहता है, तो उसके साथ sediments भी बहते हैं, तो ज़्यादा sedimentation होने के, मतलब जो गारा जिसको आप बोलते हैं, ज़् पर reservoir होता है, वहाँ पर, जब थोड़ा पानी छोड़ा जाता है, तो जो मिटी है, वो पीछे ही रह जाती है, तो वो एक excessive sedimentation जो है, वो उसका काम करते है, जो effect करते है, natural flow को, aquatic life पे भी बहुत बुरा असर होता है, aquatic life means, जितनी भी पानी की जो life है, especially जो fishes वगरा है, dams also fragment river making it difficult for aquatic fauna to migrate, क्योंकि पानी को रोख दिया जाता है, तो जो aquatic life है, वो properly flourish नहीं कर पाती, ऐसे atmosphere में, तो क्या होता है, उससे aquatic life को नुकसान होता है, due to construction of dams, the fish in the downstream area do not get sufficient nutrient supply, उनको proper nutrient supply नहीं मिलती है, fishes को, इस वज़ा से difficult for aquatic fauna to migrate for spawning, to produce eggs, उनको proper place nutrients नहीं मिलते, ताकि उसे और ज्यादा fishes develop हो सके, loss to biodiversity, जिसकी वज़ा से क्या होता है, ज्यादा नहीं develop हो पाती, fishes, उसके बाद आ जाता है, कि dams की वज़ा से, जो dams के आसपास के areas हैं, वो पानी में सबमर्ज हो रहे हैं, it is an adverse impact on the environment, इसकी वज़ा से, लोगो properties की displacement हो जाती है, building of large dams, results in displacement of local communities, आसपास के रहने वाले लोगों को, वहां से जाना पड़ता है, इसके इलावा क्या होता है, environment पे भी इसका असर पड़ता है, है, cropping pattern भी इसकी वज़ा से change हो जाता है, farmers have started growing water intensive crops, क्योंकि पानी सही तरह से उनको मिल जाता है, तो multi-purpose projects are responsible for providing assured means of irrigation to farmers, पक्का पता है कि पानी तो इतना मिलेगा ही मिलेगा, तो उसकी वज़ा से क्या होता है, most of the farmers have changed the cropping pattern, shift into water intensive and commercial crops, which leads to salinization of soil, especially in the semi-arid and arid regions, फोटो में आप सामने देख रहे हो, यह आपको नमक नजर आ रहा है, जो white white है, कि इतना ज्यादा पानी जब वहां पर दिया जाता है, तो इसकी वज़ा से salinization हो जाती है, It also leads to division of society, into two parts, the rich and the poor, दो हिसो में environment का असर पड़ता है, तो यह कुछ थे drawbacks, multi-purpose river valley projects के, एक तुखाई कास्ट पैसा पर लगता है, adverse impact on environment होता है, adverse effect on fertility of soil होता है, aquatic life पे adverse effect होता है, उसके बाद दूसरा हमारा जो टेक्नीक है वो है rainwater harvesting, दूसरी टेक्नीक है, what are the different methods of rainwater harvesting practiced in India, तो it is a technique of increasing the recharge of groundwater, by capturing and storing rainwater, rainwater को store किया जाता है, और जो जमीन के अंदर का पानी है, उसको बढ़ाया जाता है उसके जरिए, by constructing structures, वो structures कौन कौन से होते हैं, such as percolating pits बनाए जाते हैं, check dams बनाए जाते हैं, इंडिया का तो बहुत पुराना एक tradition है, कि वो पानी को ऐसे बचा के रखते थे, पुराने जमाने में cools होती थी, जे एंड के में नाली की तरह जो निकाली जाती है, आपको photograph में सामने नजर आ रही है, उस cools के जरिए पानी पंचाया जाता था, हिमाचल में भी cools ही कहा जाता है, और तरीका जो है, rain water harvesting का क्या है, rooftop harvesting, यानि कि छट के उपर पानी को store करना, यह आपके सामने picture में आप देखि इसके चारोतर PVC पाइप्स लगाई जाती है, जो पानी उपर से बैता है, वो PVC पाइप्स तक पहुंचता है, और फिर उसको वहाँ से नीचे टैंक बनाया जाता है, और वहाँ पे पहुंचाया जाता है, पाइप्स के जरिए, तो जो slantik छट यहां नहीं होती है, वहाँ प लगेाम और भी आपकी आप डख़ारत आप सब्सक्रा आपको सुद्ध現在 भूप बिदो बी प्रशना से कोजला स्वेयरले जिए और गना कार्वे लग्ट कोणैयाता ले झाले आप बनाए जाते हैं तो यह सारे टेक्निक्स एंचिन टाइम्स में यूज होती थी हेल्स एंड माउंटेन रिजन्स में बनाई जाती हैं उपर से नीचे पानी लाने के लिए रूफ टाफ रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जाती है और इसी तरह से इनका यूज किया जाता है हां तो पहला अब्जेक्टिव यह ही है कि प्रोवयट सैल्फ सफिशिएंस इन वाटर स्प्लाइए सब्सक्evांद्र इसमें प्रोभी您 होनी नीच चाहिए है 12 स ह्था क्वालिटी वाटर सॉथ हे लो इन मिन वैंड थिल्रोफ ए टो तो रेन वाटर अवाटर होता है तो रे इसकी वज़ा से ग्राउंड वाटर रिचार्ज बूस्ट होता है इसकी कुछ इंपोर्टेट इड्वांटेज इस है एंड लास्ट आखिर में हम बात करेंगे कंपोनेंट्स की कि रेंवाटर हार्वेस्टिंग में किस किस का इस्तेमाल होता है पहले नंबर पर आगया कैचमेंट्स यानि जो च्छत वगयरा होती है दूसरे नंबर पर कोर्समेश एक जाली लगाई जाती है ताकि अक्थर बजरी वगयरा ना आ जाए पैबल्स को रोकने के लिए GUTTERS बनाया जाते हैं तीसरी नंबर का it component क्या होता है Condude पान्चवा है Condude क्या होता है pipeline cigarette that carry rain water पाचवा हैпон्स घ्मालर लगाया जाता है Brain की vavl पाशिंग गाया जाता है तो एक पर खिर से अच्छे से याद कीजिए, पहले नमबर पर आ जाता है, catchment, catchment क्या होता है, catchment of a water harvesting system is a surface which directly receives the rainfall, जो भी rainfall receive करने वाला area, यानि कि रूफ टाप जैसे हमने लिया, तो ये जो रूफ टाप है, वो catchment area कहलाएगा, दूसरे नमबर पर हमने बात की दूसरा component है, coarse mesh, coarse mesh, coarse mesh is required at the roof to prevent the passage of debris, मतलब की बजरी या जो ऐसा material है, वो इसमें से पास ना हो, यानि पी पानी साफ ही नीचे जाए नाली में, इसलिए coarse mesh लगाई जाती है, तीसरे नमबर पर gutters होते हैं, gutters include channels all around the edge of its looping roof to collect and transport rain water, ठीक है ना, edges पे जो लगाई, जो बनाए जाते हैं, चो conduits, pipelines are drains that carry rain water, फिफ्थ नमबर पे हैं, first flushing पहला पानी बहा दिया जाता है, और last में आ जाता है, filters, तो this is all about lesson water resources, short answer questions बच्चों आपने कर लिये थे, अब बात आती है, जो आपने long answer questions करने हैं, इस lesson के, तो ये सामने आपको questions मैंने दिये हैं, तो इनको देख लीजी अच्छ से, जो lesson हमने पड़ा, जितना पड़ा, ये पूरे answers उसी में से, automatically आपको, आप खुद भी बना सकते हो, इतने आसान हैं ये, name the major users of water, फिर उसके बाद, दूसरा question जो है, ये major users of water बताना है आपको, and also suggest measures to solve water crisis, दूसरा आपने, what are the multi-purpose projects, and highlight their merits and demerits, फिर आपने बताना है, define irrigation and highlight its importance, fourth question है, highlight the advantages and disadvantages of tube wells, और पांचवा question जो है, वो है, rainwater harvesting पे, very very important, what is rainwater harvesting, mention various components of rainwater harvesting system, और fill in the blanks आपने करने हैं, उसके बाद, एक map करना है, river systems of India का, उसमें दोनों तरों की rivers आपको, मैने अभी सामने मैप में आप देख भी सकते हैं, आपते हो, and this is all about water resources, dear students, with this lesson completes, have a nice day. आपते हैं, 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